Order cancelled. इसका मतलब यह है कि अभी हमारा जो ऑर्डर है वो कैंसिल हो चुका है, हमारा ऑर्डर नहीं आएगा। हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपने flipkart से किसी भी प्रोडक्ट को ऑर्डर किया है और आपको उस ऑर्डर को कैंसिल करवाना है तो आप कैसे कर सकते हो। तो चलिए आज के इस कमाल के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, आप देख सकते हो कि इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपका जो flipkart का ऐप है उसे ओपन कर देना है। अब देखो, अभी मैंने आ, मुझे जो है माइक मंगवाना था, लेकिन मैंने गलती से एक के जगह पे दो माइक मंगवा दिए। तो अब मैं उसे कैंसिल कैसे करूँगा वो मैं आपको बता दूँ। देखो, अगर आपको flipkart से किसी भी ऑर्डर को कैंसिल करवाना है ना, तो बहुत ही सिंपल सा तरीका है जिससे कि आप flipkart के ऑर्डर को कैंसिल करवा सकते हो। उसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपका जो flipkart का ऐप है उसमें आपको सबसे नीचे की तरफ एक ऑप्शन दिखाई देगा जो कि होगा अकाउंट वाला। तो आपको क्या करना है, जो अकाउंट वाला ऑप्शन है ना, आपको अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। अब जैसे आप अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो अब आपको सबसे पहले तो ऑर्डर को ओपन कर देना है कि आपने कौन से ऑर्डर किया है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ दिखाई देगा ऑर्डर्स। तो आपको क्या करना है, जो ऑर्डर्स वाला ऑप्शन है ना, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ऑर्डर्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो कि आपने कौन कौन सा ऑर्डर किया है वो आपको दिखाई देगा। तो ये आप देख सकते हो मैंने अभी एक के जगह पे दो दो माइक को ऑर्डर कर दिया है। अब अगर आपको किसी भी ऑर्डर को कैंसिल करना होगा तो आप कैसे कर सकते हो, उसके लिए आपको ऊपर की तरफ एक ऑप्शन दिखाई देगा, ये आप देख सकते हो। अब मुझे इस वाले ऑर्डर को कैंसिल करना है, आपको जिस भी ऑर्डर को कैंसिल करना होगा आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे तो आपको उसका स्टेटस दिखाई देगा। जैसे कि आप देख सकते हो अभी हमारा जो ऑर्डर है वो कंफर्म हो चुका है, अभी हमारा ऑर्डर शिप होना बाकी है, आउट ऑफ डिलीवरी यानी कि डिलीवरी के लिए भी नहीं निकला, वो भी बाकी है। तो देखो, अब अगर आपको आपका जो ऑर्डर है उसे कैंसिल करना होगा तो बहुत ही सिंपल है। उसके लिए आपको क्या करना होगा, देखो दो चांसेस है, या तो आपका जो ऑर्डर है वो शिप हो चुका है या फिर आपका ऑर्डर शिप नहीं हुआ। अगर आपका ऑर्डर शिप हो चुका है तो फिर आपका ये जो ऑप्शन है ये निकल जाएगा और जो कैंसिल करने का प्रोसेस है वो चेंज हो जाएगा। तो अगर आपको जानना है कि अगर आपका ऑर्डर शिप हो चुका है और फिर आप कैंसिल कैसे करोगे तो आप इस वीडियो को देख लेना। लेकिन अगर आपका ऑर्डर शिप नहीं हुआ तो फिर आपको क्या करना है, सिंपली स्क्रॉल करना है। अब आपको क्या करना है, नीचे की तरफ ही आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा जो कि होगा कैंसिल का। तो आपको क्या करना है, अगर आपको इस प्रोडक्ट को कैंसिल करवाना है तो आपको कैंसिल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे कैंसिल वाले ऑप्शन पे तो आप देख सकते हो you saved two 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 one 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 two on the product, if you cancel you may not be able to avail deal again. Okay, कोई दिक्कत नहीं है। आपको क्या करना है, जो cancel order वाला ऑप्शन है ना, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे cancel order वाले ऑप्शन पे तो आप देख सकते हो आपको यहाँ पर दिखाई देगा, uh, सबसे पहले तो इसकी प्राइस है, रीज़न फॉर कैंसिलेशन। तो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर देना है कि क्या रीज़न रहा जिसकी वजह से आप इस प्रोडक्ट को कैंसिल करवा रहे हो। तो यहाँ पर आप इनमें से आप किसी भी रीज़न को सिलेक्ट कर सकते हो। I want to change the contact details, okay, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर आपको कोई भी रीज़न सिलेक्ट कर देना है। इसके बाद में आपको कमेंट्स में कमेंट लिखना ज़रूरी है। तो आप कुछ भी कमेंट लिख सकते हो कि मुझे पसंद नहीं आया, I will buy next time, या फिर कुछ भी लिख सकते हो।
तो ये आप देख सकते हो कि मैंने रीजन भी लिख दिया है। अब आपको क्या करना है, सबमिट रिक्वेस्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे सबमिट रिक्वेस्ट पे तो अब आपको दिखाई दे रहा होगा कैंसलेशन कंफर्म्ड। इसका मतलब ये है कि हमारा जो ऑर्डर है वो डेफिनेटली कैंसिल हो चुका है। अब आपको क्या करना है, चेक स्टेटस पे क्लिक कर देना है एक बार और यहाँ से आपको स्टेटस देख लेना है। तो आप देख सकते हो ऑर्डर कंफर्म्ड, ऑर्डर कैंसल्ड। इसका मतलब यह है कि अभी हमारा जो ऑर्डर है वो कैंसिल हो चुका है, हमारा ऑर्डर नहीं आएगा। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.